जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं जब पेडू में दर्द होता है या जब पेडू में सूजन की समस्या हो जाता है या फिर सफेद पानी आता है महिलाओं में तब डाक्टर के दारा कोन कोन सी दवा दी जाती है जैसे कि महिलाओं में सफेद पानी आना फेलविक एरिया में काफी ज़्यादा सूजन आ जाता है काफी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है और बेजाइनल से हलका हलका डिस्चार्ज होता रहता है सफेद रंका तो वहाँ पर डॉक्टर के दारा जो मेटसीन दिया जाता है डॉक्टर के दारा वो कौन कौन सी मेटसीन उपियों की जाती है इसके बारे में आज हम पूरा डीटेल से आपको हिंदी में जानकारी देंगे इसके मेंनली सिम्टम्स क्या दिखाए देते हैं और मेंनली इसके कास क्या होते हैं चलिए जान लेते हैं आपर हम सबसे पहले बात करते हैं कास फेल्विक इंफलामेटरी डिजीज जिसमें पेडू में सूजन आ जाता है पेडू में दर्द रहता है तो उस condition को कास करने वाले कारड क्या हो सकते हैं इसमें कोनोरिया या क्लेमेडिया ये बीमारी है और वो proper treatment नहीं कराया है उसको 90% chance होते हैं PID होने का PID के अधर कास की बात करें तो जैसे की abortion करवाया हो या फिर child breath या फिर pelvic procedure हुआ हो भी परकार से डॉक्टर के दोरा या फिर किती इवड़ाइड डिवाईस से तो इस condition में PID होने के काफी ज़्यादा chance रहते हैं जैसे कि हम बात करते हैं इसमें किस परकार के symptoms appear होते हैं जो इसमें symptoms देखे गए हैं सबसे पहला है पेन इन इस्टमक इस्टमक रीजन पर पेन होगा यूंकि हमारे लोवर एब्डॉमिनल एबनॉर्मल बेजाइनल डिस्चार्ज की समस्या होगी यानि बेजाइना से हलकालका सफेद पानी निकलेगा और चिल यानि बुखार भी हो सकता है नोजिया बूमेटिं यह सब समस्या देखने को मिलता है जैसे कि जो मुखेता डॉक्टर के दौरा जो मेडिसीन उपियो किया जाता है वो हमारा पहला मैडिसीन है अन्टिवाइटिंग मेडिसीन है सेफिसेट एजेड एल बी के नाम से यह मेडिसीन काफी अधिक एफेक्टिव होता है क्योंकि यह मेडिसीन पर आपको काफी ज़्यादा साल्ट देखने को मिलेगा जैसे कि सिफेक्जीम है एजितरोमाइसीन है लेक्टिक एसिड बिसेयलेश टेबलेट है यह मेडिसीन काफी ज्य ज्यादा whisky होता है यह मेडिसीन डॉक्टर काफी ज्यादा पैसक्राइब करते ह हैं इस कंडिशन में वहीं हम अधर मेडिसीन की बात करें तो अगला मेडिसीन है मेट्रो नीडाजॉL इस मैडिसीन का भी काफी ज़्यादा उपियोग किया जाता है क्योंकि हे उटनल जैसे कि हमारे इंटनल आर्गर में किसी परकार का इनफैक्शन है जैसे कि यूटी समस्य में क्या होता है person or में दर्द मेडिसीन को खाना क्खाने के बाद में गोली सुभा, गोली साम को लिया जाता है जैसे कि जो कौन इस मेडिसीन का काफी वेमस ब्राइंड नेम है और इसमें फलू कुना जोल होता है ये 1500 mg का टबलेट होता है ये हफते में आपको दो बार खाना होता है जैसे कि एक टेबलेट आज अगर आप खा सकते हैं तो इसके तीसरे दिन भी आप एक टेबलेट ले सकते हैं यह medicine आपको हपते में दो बार खाना होता है डॉक्टर के prescription के अनुसार जैसे कि अगला medicine है हमारा अगर आप इस टेबलेट को लेंगे तो अगर आपको गयस की समस्या रहेगी या फिर कबज की समस्या रहेगी तो वो नहीं रहेगा इस medicine से वहीं कुछ other treatment की बात करें इसमें कुछ uterine tonic दिये जाते हैं जिससे जो PID की problem है वो भी साथ साथ दूर हो जाए ज्यादातर herbal tonic उप्योग किया जाते हैं ऐसे problem को treat करने के लिए फिर ampusp हो सकता है या फिर कोई आरुवेदिक tonic हो सकता है PID की problem को treat करने के लिए supplement के रूप में a tonic दिया जाता है कुछ multi vitamin medicine भी दिये जाते हैं जैसे की a to z का tablet हुआ है अधर कुछ supplement डॉक्टर के दौरा पे subscribe किया जाता है यह कुछ medicine थी जो हमने आपको बताया है PID की treatment में डॉक्टर के दौरा पे subscribe किया जाता है अगर आपको कोई दिक्कत कोई परिसानी है तो अपने नजदी की डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपरक करके दवा लें कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना लें